Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So today we are going to have discussion on some of the important MCQs for Maharashtra SET examinations 2020 जो आपका दिसंबर मंथ में होने वाला है। तो काफ़ी सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। पेपर वन हो या पेपर टू कॉमर्स हो, उसके भी वीडियोस मैंने प्लेलिस्ट ही प्रिपेयर करके रखी है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज अगले एक महीने तक आपको सारे के सारे सेट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट है Expected MCQS होंगे वो सारे कंसेप्चुअल बेस पे हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हम जो MCQs डिस्कस करने वाले ये जो पार्ट फोर है उसमें हम Indian Logic के काफ़ी सारे MCQs डिस्कस करेंगे। आपने देखा होगा कि नेट के पेपर में बहुत सारे क्वेश्चंस अभी Indian Logic के आ रहे हैं, बट Indian Logic के ऊपर पहले बेसिक बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते थे, अब थोड़े से डीप में क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। तो हम सारे एक एक करके डिस्कस करेंगे और आपको किस तरीके से इसको याद रखना है वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर Indian Logic के ऊपर some of the expected MCQs। So ये मेरा प्रोफाइल है unacademy पे, आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं और सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं मेरे रेफरल कोड के साथ। So question number one, question number one है non erroneous cognition which is produced by intercourse of the sense organs with the objects is known as perception, inference, comparison या वर्बल टेस्टिमोनी। तो आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अगर सेंस ऑर्गन की बात की जा रही है, सेंस ऑर्गन के बारे में कभी भी कुछ भी पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है उसका राइट आंसर बनेगा परसेप्शन। अगर हम परसेप्शन की बात करें तो परसेप्शन एक डायरेक्ट एंड इमीडिएट कॉग्निशन होता है जो प्रोड्यूस किया जाता है सम सेंसेस के बेसिस पे, और ये प्र, प्रत्यक्ष को या परसेप्शन को हम प्रत्यक्ष के नाम से भी जानते हैं। तो प्रत्यक्ष मतलब परसेप्शन, जो Indian लैंग्वेज Indian Logic के बेसिस पे बोला जाएगा तो प्रत्यक्ष का मतलब ही परसेप्शन होता है। तो आपको ध्यान रखना है, परसेप्शन अगर पूछा गया तो perception is also called as प्रत्यक्ष। Okay, that is very important point. तो right answer for this is perception. फिर परसेप्शन आगे दो पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है, डिटर्मिनेट और इनडिटर्मिनेट, वो हम आगे बात करेंगे, मैं एक चार्ट बना के आपको दिखाऊंगा। फर्दर आगे बढ़ते हैं, second question, the major term is called as. तो इनमें से मेजर टर्म कौन सा है? साध्य, पक्ष, हेतु या व्याप्ति। ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो कैसे याद रखना है इसको, एसपीएच नाम याद रखना, एसपीएच। एस से क्या है? एस से है साध्य, पी से क्या है? पी से है पक्षा, और एच से क्या है? एच से है हेतु। तो साध्य, पक्षा और हेतु, ठीक है। तो आपको कैसे याद रखना है? मेजर, फिर माइनर और फिर मिडल।
ठीक है, अगर मेजर टर्म की बात करें तो मेजर टर्म कौन सा होता है? मेजर टर्म है हमारा साध्या। माइनर टर्म की बात करें तो माइनर टर्म कौन सा है? पक्षा। और मिडल टर्म की बात करें तो मिडल टर्म कौन सा है? हेतु। हेतु is also called as reason. तो यहाँ पे मेजर टर्म के बारे में पूछा है तो right answer for this is साध्या। तो साध्या इसका राइट आंसर है। ध्यान से, काफी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे पेपर में इसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अगले क्वेश्चन में जाते हैं, what kind of knowledge is derived from comparison. तो ऐसा कौन सा नॉलेज है जो हम किसी को कंपेयर करके ढूंढते हैं? उपमान, अर्थपट्टी, अनुपलब्धि या, या व्याप्ति। तो याद रखना, जब भी कंपैरिजन की बात करेंगे तो कंपैरिजन कब होता है? कंपैरिजन होता है उपमान में। उपमा में हम क्या करते हैं? कंपैरिजन करके कोई भी नॉलेज डिराइव्ड करते हैं। इसलिए उपमा में सिमिलैरिटी की बात की जाती है। उपमा में क्या होता है? उपमा मतलब देखो, उपा मतलब सिमिलैरिटी और मान मतलब कॉग्निशन, जहां से हम नॉलेज को डिराइव्ड करते हैं। तो बेसिकली कंपैरिजन की बात की गई तो उपमा इसका राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाएंगे। अब परसेप्शन के बारे में पूछा गया है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The perception in which we can't determine the features like size, shape of the object is called as determinate, indeterminate, both A and B and none of the above. जहां पे हम डिटर्मिनेट परसेप्शन की बात करें तो वहां पे क्या होगा? देखो परसेप्शन में अगर देखा जाए तो दो टाइप के परसेप्शन है, ऑर्डिनरी परसेप्शन और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परसेप्शन। ऑर्डिनरी परसेप्शन को हम लौकिक के नाम से भी जानते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परसेप्शन को हम अलौकिक के नाम से भी जानते हैं। तो अगर हम बात करें इनडिटर्मिनेट परसेप्शन या डिटर्मिनेट परसेप्शन की, अगर हम सबसे पहले डिटर्मिनेट की बात करते हैं, देखो डिटर्मिनेट परसेप्शन में क्या होता है? Determinate perception arises when the knowledge of the object consists of characters such as name, color, shape. तो बेसिकली इनडिटर्मिनेट परसेप्शन में या डिटर्मिनेट परसेप्शन में थोड़ा सा ही डिफरेंस है। डिटर्मिनेट परसेप्शन में क्या होता है, जब हम कोई भी नॉलेज कलर, साइज या शेप इस बेसिस पे अगर डिराइव्ड करते हैं तो उसे डिटर्मिनेट परसेप्शन बोला जाता है। और अगर कलर, साइज, शेप इस बेसिस पे अगर नॉलेज डिराइव्ड नहीं करेंगे तो उसे हम इनडिटर्मिनेट परसेप्शन बोलेंगे। तो यहाँ पे बोला गया है वी कांट डिटरमाइन। अगर कांट डिटरमाइन है तो राइट आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा इनडिटर्मिनेट परसेप्शन। अगले पॉइंट में जाते हैं, the knowledge which arises from other knowledge. देखो एक ऐसा नॉलेज जो दूसरे नॉलेज से अराइज होता है उसे क्या बोला जाता है? तो ऐसा नॉलेज जो दूसरे नॉलेज से अराइज होता है उसे उप अनुमान बोला जाता है। अब भी हमने डिस्कस किया था।
कि कंपैरिजन करना मतलब उपमान। उपमान अगर हम एक नॉलेज को दूसरे नॉलेज से डिराइव्ड करेंगे तो knowledge which arises from other knowledge is called as अनुमान। अनुमान को दूसरे पॉइंट में इन्फीरियंस भी बोला जाता है। तो अनुमान का मतलब क्या होता है? अनुमान का मतलब है इन्फीरियंस। ध्यान रखना, अनुमान is also called as inference. इसमें ही वो कंसेप्ट आते हैं साध्य, पक्ष और हेतु। जैसे वो स्मोक का एग्जाम्पल आप सब जानते हैं, अगर पहाड़ी पे धुआँ है इसका मतलब वहाँ पे आग लगी है। तो बेसिकली सेम एग्जाम्पल्स आपको बहुत सारे बुक्स में मिलेंगे और एक जनरलाइज एग्जाम्पल्स है, तो यही एग्जाम्पल से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम एक ही नॉलेज के बेसिस पे दूसरा नॉलेज को डिराइव करेंगे दैट इज कॉल्ड एज अनुमान। अनुमान में अगर देखा तो अनु का मतलब क्या होता है? आफ्टर, और मान का मतलब होता है कॉग्निशन। तो after the knowledge that is called अनुमान, इन्फीरियंस, ठीक है। The fallacy of unproved middle, ध्यान से फैलेसी के बारे में भी अभी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। The fallacy of unproved middle actually ये हेत्वाभास का कंसेप्ट है। तो fallacy in inference is called as हेत्वाभास, ठीक है। हेत्वाभास के अंदर बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, असिद्ध आता है, सव्यभिचार आता है, सत्य प्रतिज्ञा आता है, बाधिता आता है, और बेसिकली विरुद्ध भी इसमें कंसेप्ट आता है। तो अगर हम बात करें ये फाइव काइंड्स ऑफ फैलेसीज आते हैं हेत्वाभास में, तो उसमें अगर देखें तो सबसे पहले इन्होंने क्या पूछा है, the fallacy of unproved middle. The fallacy of unproved middle के बारे में बात कर रहा है। अगर फैलेसी ऑफ अनप्रूव्ड मिडल है तो दैट इज कॉल्ड एज असिद्धा, तो इसका राइट आंसर है असिद्ध, ठीक है। तो थोड़ा सा एक कंसेप्ट टेक्निकल है, ध्यान से इसको पढ़ के रखना। The source of knowledge which is derived from the similarity between two things. अब भी हमने डिस्कस किया था कि सिमिलैरिटी बिटवीन टू थिंग्स, दो थिंग, दो पॉइंट्स के बारे में सिमिलैरिटी देखा जाए, मतलब, अ, देखा जाए तो ये क्या बोलना चाहता है, कंपैरिजन किया जाए, तो कंपैरिजन के बारे में अगर है दैट इज कॉल्ड एज उपमान। उपमान is the right answer for this. तो हम इसमें क्या करने वाले हैं, कंपैरिजन करने वाले हैं। ध्यान रखना, सिमिलैरिटी ढूंढेंगे, कंपैरिजन करेंगे तो उसको बोला जाएगा उपमान। फर्दर तो ये मैच द फॉलोइंग है। आई थिंक आपको अभी ये कंसेप्ट क्लियर है। देखो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया मेजर, माइनर एंड मिडल, तीन कंसेप्ट अभी हमने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। आई होप इसका आंसर आपको आता होगा। कैसे याद रखना है, S P H, S P H, साध्य, पक्ष और हेतु। तो मेजर टर्म का साध्य, माइनर टर्म का पक्ष और मिडल टर्म का हेतु। तो राइट आंसर बनेगा A option, A is the right answer, 231। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से इसको सॉल्व करना है।
Which of the following statements are correct? Number 1, इन पूर्वावत अनुमान, तो ये अनुमान की बात कर रहा है। देखो अनुमान के काइंड्स है बहुत सारे। अनुमान मतलब इन्फीरियंस, अभी हमने डिस्कस किया था, पूर्वावत, शेषावत, ऐसे बहुत सारे उसके पॉइंट्स हैं। तो उसमें दो पॉइंट्स पूर्वावत और शेषावत के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स है। तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है? इन पूर्वावत अनुमान we infer the unperceived effect from a perceived cause. तो unperceived effect from a perceived, uh, cause की बात कर रहा है। तो इसके लिए एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, काफ़ी सिंपल है। अगर, अगर हम देखें इसके लिए एग्जाम्पल, तो अगर क्लाउड्स दिख रहे हैं आपको, तो क्लाउड्स दिख रहे हैं तो आप क्या सोचेंगे, अभी थोड़ी देर में बारिश होगी। तो ये आपने क्या कर दिया, ये आपने प्रेडिक्शन कर दिया। हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, लेकिन आपका प्रेडिक्शन क्या था कि अगर बादल दिख रहे हैं इसका मतलब अभी थोड़ी देर में बारिश होने वाली है, रेन जैसा क्लाइमेट हो चुका है। तो दैट इज द पॉइंट। यही पूर्वावत अनुमान की बात करता है। फिर नंबर सेकेंड पॉइंट तो ये बिल्कुल सही है, फर्स्ट आंसर फर्स्ट पॉइंट तो बिल्कुल सही है। इन शेषावत अनुमान we infer the unperceived cause from a perceived effect. तो unperceived cause from a perceived effect. तो अगर हम देखें कि कहीं पे बाढ़ आई है, अगर हम देखें कहीं पे बाढ़ आई है, बहुत सारा पानी भरा है, तो बाढ़ आई है इसका मतलब बाढ़ कैसे आ सकती है, जब कहीं पे रेन हुआ है, बारिश हुई है तो ही तो बाढ़ आएगी। तो ये उल्टा कंसेप्ट हो गया, दैट इज कॉल्ड एज शेषावत। तो यहाँ पे आपको याद रखना है। देखो यहाँ पे मैंने आपको क्या एग्जाम्पल दिया था, क्लाउड्स का एग्जाम्पल दिया। क्लाउड्स दिख रहे हैं इसका मतलब आप प्रेडिक्ट कर रहे हो कि रेन होगा। और ये शेषावत में आप क्या देख रहे हो, शेषावत में क्या होता है कि यहाँ पे फ्लड आया है, तो फ्लड आया इसका मतलब आप क्या सोच रहे हो कि बारिश हुई रहेगी, ऑलरेडी हुआ है। क्योंकि लिए फ्लड कब आएगा, जब बारिश हुई रहेगी तभी फ्लड आएगा। तो ये भी सही है। अर्थापट्टी refers to the way in which knowledge is derived from the set of circumstances, बिल्कुल सही, अभी हमने डिस्कस किया। और अनुमान मीन्स आफ्टर कॉग्निशन, तो आफ्टर भी है, तो अनुमान refers to after cognition, that, that is also right. तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। तो all of the above is the right answer for this question. आगे बढ़ते हैं। Ordinary perception is also called as, ordinary perception को क्या बोला जाएगा? ऑर्डिनरी परसेप्शन को लौकिक, अलौकिक, पूर्वावत या शेषावत। आई आपका भी कंसेप्ट बोला जाएगा लौकिक। तो ऑर्डिनरी परसेप्शन को क्या बोला जाएगा, लौकिक बोला जाएगा। ठीक है, तो परसेप्शन काफी इंपॉर्टेंट है। अगर हम परसेप्शन की बात करें तो परसेप्शन दो पॉइंट्स में डिवाइड होता है, एक होता है ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। मैं आपको एक डायग्राम ड्रॉ करके बताता हूँ सो that आपको उसका डिटेल समझ में आएगा। देखो परसेप्शन की अगर बात करें, परसेप्शन दो पॉइंट्स में डिवाइड होता है, एक होता है ऑर्डिनरी और दूसरा होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी।
Ordinary and extraordinary. Ordinary अगर देखा जाए तो इसी को बोला जाता है लौकिक, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी को बोला जाता है अलौकिक। ठीक है, अलौकिक ध्यान रखना। तो अलौकिक और अलौकिक ये ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के कंसेप्ट्स हैं। फिर डिटर्मिनेट, इनडिटर्मिनेट, जो विजुअली, ऑडिटरी, ऐसे भी बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं, लेकिन आप फिलहाल इसमें इतना याद रखना। अगले जो एमसीक्यूज है हम अगले लेक्चर में उसको डिस्कस करेंगे। आई होप कि Indian Logic के कुछ एमसीक्यूज आपको क्लियर हुए हैं इसमें से और कुछ कंसेप्ट्स भी आपके रिवाइज हुए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, lastminuterevisionwithrsm, उसमें सारे पीडीएफ्स मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट लास्ट में शेयर कर दूंगा। Thank you very much all of you, bye bye, take care.